हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं twins my world. अब बहुत सारे वीडियोस ऐसे बन गए हैं कि कुछ secret baate हैं delivery room की जो आपको कोई नहीं बताएगा। ऐसा कुछ नहीं होता है। अगर आप चाहोगे तो आपको बहुत लोग बता सकते हैं, आपकी भाभी बता सकते हैं, आपकी दीदी बता सकती हैं, जिनकी भी delivery हुई है वो लोग बताते हैं आपको। लेकिन स्टिल बहुत सारी महिलाओं को जिनकी पहली प्रेगनेंसी है, ऑब्वियस सी बात है कि पूरी प्रेगनेंसी आपको गायनेकोलॉजिस्ट और पता नहीं क्या क्या आपके चेकअप्स वगैरह होते रहते हैं internal, but still delivery room में क्या क्या होता है उसकी क्यूरियोसिटी होती ही होती है। तो वही सारी बातें मैं अपने थ्रू आपको बताने की कोशिश करूँगी कि delivery room में आपके साथ क्या हो सकता है और कौन सी चीज़ों से आपको घबराना चाहिए, नहीं घबराना चाहिए, या फिर आप पहले से मेंटली प्रिपेयर रहोगे कि क्या क्या चीज़ें आपके साथ होती हैं। तो सबसे पहली बात कि मुझे नॉर्मल delivery का अनुभव तो नहीं है, लेकिन मुझे सी सेक्शन का है, तो जो भी जानकारी मैं दूंगी अपने आधार पे देना चाहती हूँ जो मेरे साथ हुआ था, और कुछ टिप्स भी आपको देना चाहूँगी कि आप उस वक्त क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले, जैसे मैं सेकंड प्रेगनेंसी में तो मुझे अनुभव हो गया था कि क्या करना है क्या नहीं करना है, बट स्टिल मैं फर्स्ट प्रेगनेंसी की बात करती हूँ कि जब भी आपकी delivery नज़दीक आ जाए, जैसे कि अगर आपका 36 वीक 37 वीक्स अगर आपका हो गया है, तो आप एक तरह से मेंटली प्रिपेयर रहिए कि इसके बाद में भी आप आपकी delivery हो सकती है। ऐसा होता नहीं है इतनी जल्दी, लेकिन 37 38 वीक में आप तैयार रहिए, क्योंकि 40 वीक्स तक कंप्लीट जाना, प्रेगनेंसीज इतनी लंबी नहीं जाती है। 40 वीक्स कहा जाता है बट इतना ज़्यादा दूर तक नहीं जाता है, और एक्सपेक्टेड जो ड्यू डेट आती है उसके हिसाब से भी थोड़ा सा एक मेंटली प्रिपरेशन हो जाता है। बट मैं आपको पर्सनली ये कहूँगी कि आप एक दो वीक पहले से ही तैयार रहिए। तैयारी में आप हॉस्पिटल बैग्स की तैयारी कर सकते हैं, इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगी ज़रूर और बताऊंगी कि आपको क्या क्या करना है। उसके पहले आप तैयारियां कर सकते हैं। दूसरी चीज़ आपको करना क्या है, आपने जितने भी ऑर्नामेंट्स पहने हैं जो रेगुलरली आप पहनते हैं, हाथ की चूड़ियाँ वगैरह या फिर कान कानबाली, जितने भी मतलब गोल्ड के ऑर्नामेंट हैं, डायमंड के ऑर्नामेंट हैं, उसको आप प्लीज़ असाइड कर दीजिए, क्योंकि इनकेस अगर मान लीजिए कि इमरजेंसी हो जाती है, उस वक्त आप हॉस्पिटल में कहाँ रखिएगा, कैसे रखिएगा, हस्बैंड को दीजिएगा, पता नहीं वो केयरलेसली रखेंगे, केयरफुली रखेंगे, क्या रखेंगे कुछ नहीं पता। इसलिए बेटर है कि अपनी चीज़ों को आप अच्छे से पहले ही रख लें। दूसरी चीज़, आपको इस चीज़ का मेंटली प्रिपेयर आपको होना पड़ेगा कि आपके इंटरनल पार्ट में चेकअप वगैरह आपको कर सकता है, मेडिकल स्टाफ्स कर सकते हैं, और आपके प्यूबिक हेयर को भी रिमूव किया जाता है। लेकिन बहुत सारे लोग को ऐसा मानना है कि प्यूबिक हेयर पहले ही रिमूव करके जाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहता है, बट ऐसा कुछ नहीं होता है। लास्ट टाइम पे रिस्क लेना आप मेरे हिसाब से सही नहीं है। मान लीजिए कि आप नॉर्मल डेज़ में अगर आप जब प्रेग्नेंट नहीं रहते हो, आप प्यूबिक हेयर निकालते हो तो आप सेफली निकाल सकते हो, लेकिन अगर आपको पता है कि नौ महीने का पूरा आपका वेट है, फिर आप इतने कंफर्टेबल नहीं रहते हो थ्रू आउट प्रेगनेंसी, तो आपको उस समय प्यूबिक हेयर निकालने में भी अनकंफर्टेबल आप हो सकते हैं या फिर अनबैलेंस भी हो सकते हैं। तो ये अनबैलेंस और अनस्टेबल होने का रिस्क आप क्यों लीजिए, गिरने पड़ने से अच्छा है कि आप इसको छोड़ ही दीजिए।
क्योंकि ऐसा नहीं है कि आप उसको नहीं करके जाइएगा तो वो स्टाफ्स नहीं करेंगे। ऑलरेडी वो आपके इंटरनल चेकअप करेंगे तो वो हाथ लगाएंगे ही। इससे बेटर है कि आप पहले ही छोड़ दीजिए। तो वो जो मेडिकल स्टाफ रहते हैं, जो कर्मचारी रहते हैं, वो आपका पूरा ये सब एरिया क्लीन करते हैं। और अगर आप सी सेक्शन के लिए भी जा रहे हैं तो आपके थोड़े से पेट का भी हिस्सा थोड़ा सा शेव होता है बहुत अच्छी तरीके से। तो एक नॉर्मल सी बात है, उनको ये करना होता है, इसलिए आप अपनी हेजिटेशन को थोड़ा सा दूर रखिए। देखिए आपकी लाइफ में ये बहुत ही अलग फेज़ आ रहा है, आप एक लड़की से पत्नी बनी और पत्नी से अब माँ बनने वाली हैं, तो थोड़ी सी अपनी हेजिटेशन को हल्का सा छोड़िए और देखिए चीज़ें बहुत आसानी से हो जाएंगी। तो होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं। तो वो सारे कुछ क्लीन कर लेंगी और डॉक्टर्स भी टाइम टू टाइम आती हैं। अगर आपकी नॉर्मल delivery की चांस बन रही है तो वो लगातार सर्विक्स को चेक करती हैं। और इस वक्त आपको पैंटीज़ पहनना, ब्रा पहनना ये सब अलाउड नहीं होता है। आपको हॉस्पिटल के प्रॉपर गाउन दिए जाते हैं या फिर प्रॉपर उनकी जो ड्रेस होती है वो पेशेंट्स के लिए वो दी जाती है, आपको उसी में कंफर्टेबल किया जाता है। तो आप बेटर है कि आप थोड़ा सा फ्री हो जाइए। देखिए अलग सा लगता है कि आप अगर हॉस्पिटल्स के कपड़े पहन रहे हैं वो भी बहुत अलग लगता है अगर अपने कपड़े पहनने नहीं मिले, लेकिन ये सब चीज़ों के लिए आप मेंटली प्रिपेयर रहिए। तीसरी चीज़, आपको ये सब कराया जाएगा, लेकिन अगर जैसे जैसे आपका delivery का टाइम नज़दीक आता है, मैं नॉर्मल delivery की अभी बात कर रही हूँ, उस वक्त थोड़ा सा आपके पेट को खाली किया जाता है। अगर जैसे आपका मान लीजिए कि इमरजेंसी सी सेक्शन है, उस समय तो बात अलग ही है, थोड़ा सा वक्त दिया जाता है, बट स्टिल अगर आपका प्लान्ड सी सेक्शन है तो उस समय खाने के लिए ही अलाउड नहीं होता है। अराउंड बारह घंटे तक आपको कुछ नहीं खाना है। लेकिन मान लीजिए नॉर्मल delivery के लिए जा रही हैं तो उस वक्त नॉर्मल delivery हो चाहे आपका सी सेक्शन हो, कुछ भी हो, आपका स्टमक है वो पूरी तरह से खाली होना चाहिए, आप कॉन्स्टिपेटेड बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। तो इसके लिए उन्हें एनीमा जैसी एक चीज़ दी जाती है। अब ये एनीमा होता क्या है? एनीमा ये एक चीज़ होती है जैसे कि आपके एनस के थ्रू एक पाइप को इंसर्ट किया जाता है। जी हाँ, आपने सही सुना, एनस के थ्रू आपके पाइप को इंसर्ट किया जाता है और आपके आप उसके बाद आपको इतनी पॉटी वगैरह फील आएगी, आपका पेट खाली हो जाता है, इसे एनीमा कहते हैं। इन सब चीज़ों के लिए आपको मेंटली प्रिपेयर रहना पड़ेगा। और जिस तरह से अगर आपका पेट पूरी तरह से खाली हो गया, उसके बाद वो लोग नॉर्मल delivery की कोशिश करते हैं। आपके हाथ को, पैर को भी बहुत टाइटली पकड़ा जा सकता है। तो ये सारी चीज़ों मैं आपको घबरा नहीं रही हूँ, बल्कि आपको मेंटली प्रिपेयर करने की कोशिश कर रही हूँ कि इन सारी चीज़ों को आप स्मूथली होने दीजिए, मन से डर निकालिएगा तो ही आप अगले चरण में यानी कि मदरहुड में भी जा सकते हैं। और इसमें बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपने अपने गॉड जिसको भी आप बहुत मानते हैं उसको एक बार ज़रूर याद कर लीजिएगा, देखिएगा सब कुछ बहुत अच्छा होगा।
उसके बाद आपकी delivery हो जाती है, चाहे वो नॉर्मल delivery हो या सी सेक्शन हो। उसके बाद आपको जब breastfeeding के लिए इनिशिएट किया जाता है, अगर आप breastfeeding के लिए पहले से तैयार हैं, जैसे मैं पहले क्या तैयारी करनी है इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप चलना पड़ेगा। अभी मैं बता रही हूँ कि जब भी आप breastfeeding के लिए आपको इनिशिएट किया जाता है तो जो नर्सेज होती हैं, जो थोड़ा सा आपको ट्रेन करती हैं स्टार्टिंग में कि आपको बेबी को किस तरह से होल्ड करना है और आप किस तरह से breastfeeding कराना है आपको, वो सारी बातें आपको क्लियरली बताती हैं। तो आपको सिखाने के दौरान या ट्रेन करने के दौरान वो आपके ब्रेस्ट को भी टच कर सकती हैं, आपके निपल को भी टच कर सकती हैं। तो प्लीज़ थोड़ा सा इस समय हेजिटेट मत होइएगा, ये एक नॉर्मल सी प्रक्रिया है। वो बस थोड़ा सा सिखा देंगी आपको, मे बी आपको एक दिन दो दिन का वक्त लग जाए, लेकिन उसके बाद देखिएगा एक हफ्ता होते होते आप बिल्कुल अच्छी तरह से ट्रेन हो जाइएगा। तो होप आपको मेरी ये छोटी छोटी सी बातें काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं थोड़ा सा शर्माते हैं, इस चीज़ों को एक्सेप्ट जल्दी नहीं कर पाते हैं, घबरा जाते हैं। लेकिन अगर आप पहले से ही मेंटली प्रिपेयर होके जाइएगा तो आपको सारी चीज़ें काफ़ी आसान लगने लगेंगी और सब कुछ बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो मैं आपकी सुखद delivery के लिए भगवान से ज़रूर कामना करूंगी। जो भी व्यूअर्स मेरे ये वीडियो को देख रहे हैं उनकी delivery काफ़ी सेफली अच्छे से हो जाए, भगवान करे नॉर्मल delivery हो जाए सबकी। बस यही दुआ है भगवान से, आपको बेटा हो या बेटी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस बच्चा और जच्चा दोनों स्वस्थ होने चाहिए। तो thanks for watching twins my world.